हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आजकल हम कर रहे हैं क्लास टेंथ की Physics का फर्स्ट चैप्टर, जो कि है प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन। और पिछली क्लासेस में हमने इससे लेंसों से संबंधित कुछ आपको बातें बताई थी, उन पर चर्चा करी थी और साथ ही दो आपको एग्जाम्पल भी कराए थे। आज हम इस चैप्टर की, क्योंकि थ्योरेटिकल पोर्शन पूरा हो चुका है, इसके कुछ जो एक्सरसाइज में क्वेश्चन है उनको आपको करा रहे हैं। कोशिश रहेगी हमारी लगभग सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको बता दिए जाए। तो फिर शुरू करते हैं। हमारा पहला जो प्रश्न दिया हुआ है जो कि आपके सामने है, इसके अनुसार किसी लेंस की एक डायोप्टर क्षमता को परिभाषित कीजिए। तो देखिए, अभी मैंने इससे पिछले वाले वीडियोस में आपको लेंस की क्षमता बताई थी। एक डायोप्टर का अर्थ होता है, क्योंकि लेंस की क्षमता, ये क्वेश्चन नंबर वन है, लेंस की क्षमता पावर बराबर होता है वन अपॉन एफ। यदि एफ की वैल्यू एक मीटर हो तो डायोप्टर यानी कि एक डी के बराबर होगा। लेंस की क्षमता का मतलब क्या होता है? डायोप्टर। इसका अर्थ है यदि किसी लेंस की क्षमता एक डायोप्टर है तो उसका अर्थ है कि उसकी फोकस दूरी एक मीटर होगी। तो इस एक लाइन को लिख के हम इसका आंसर दे सकते हैं। अगला प्रश्न है, किसी उत्तल लेंस, कोई उत्तल लेंस किसी सुई का वास्तविक तथा उल्टा प्रतिबिंब उस लेंस से 50 सेंटीमीटर दूरी पर बनाता है। यह सुई उत्तल लेंस के सामने कहाँ रखी है? यदि इसका प्रतिबिंब उसी साइज का बन रहा है जिस साइज का बिंब है, लेंस की क्षमता भी ज्ञात कीजिए। तो देखिए हमें क्या-क्या बता दिया है इसने। सबसे पहले उत्तल लेंस है और प्रतिबिंब 50 सेंटीमीटर दूर बन रहा है। क्वेश्चन नंबर टू है, क्या है? उत्तल लेंस, उत्तल लेंस और प्रतिबिंब जो बन रहा है यानी कि v की जो वैल्यू है वो 50 सेंटीमीटर दूर बन रहा है। और प्रतिबिंब कैसा बन रहा है? सुई का वास्तविक तथा उल्टा जो प्रतिबिंब है ये क्या है? वास्तविक व उल्टा प्रतिबिंब है, ये भी हमें ध्यान देना है। 50 सेंटीमीटर दूर बन जाए। यह सुई उत्तल लेंस के सामने कहां रखी है, यानी कि हमें u की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। यदि इसका प्रतिबिंब उसी साइज का बन रहा है जिस साइज का बिंब है, यानी कि यदि h की जो वैल्यू है वो h डैश के बराबर है, h वस्तु का आकार होता है, h डैश प्रतिबिंब का आकार है। और साथ में कह रहा है लेंस की क्षमता भी ज्ञात कीजिए, हमें पावर को भी क्या करना है, कैलकुलेट करना है। तो देखिए काफी आसान है, सीधे हमें लेंस की क्षमता का सूत्र ज्ञात करना है। लेंस की क्षमता निकालते हैं और उसके लिए हम पहले सूत्र इस्तेमाल करेंगे आवर्धन क्षमता का। हम जानते हैं चूंकि आवर्धन क्षमता m के हमारे पास दो फार्मूले होते हैं, एक होता है h डैश अपॉन h और ये बराबर होता है v अपॉन यू के। पहले हम इस फार्मूले का यूज करते हैं। देखिए तो m की वैल्यू क्या निकल जाएगी, h डैश का मान h के बराबर है, तो ये h डैश का मान यदि इस h का मान h डैश ही रख दें तो ये आ जाएगा h डैश बटे h डैश, तो h डैश h डैश कट गया, यानी कि हमारा क्या आ गया, m का मान किसके बराबर आ गया, एक के बराबर। तो अब हम इसमें रखें, m का मान पता चल गया, m बराबर है v अपॉन यू के, तो लिखते हैं यहाँ पर चूंकि M बराबर है v upon you. तो वैल्यूज पुट करें, हमें क्या दे दी है, v की वैल्यू हमें पता है 50 सेंटीमीटर है और वास्तविक बन रहा है तो इसका मतलब ये धनात्मक है, लेंस के दाईं तरफ बन रहा है, इसका अर्थ ये है। तो हमें u की वैल्यू निकालनी है, तो u बराबर क्या हो जाएगा, v upon m। तो वैल्यूज रख लें, u बराबर v का मान कितना है 50 सेंटीमीटर और m का मान कितना है, आ, यहाँ पर एक चीज हमें और समझनी है। देखिए कैसा प्रतिबिंब बन रहा है, उल्टा बन रहा है, इसलिए h डैश जो लेंगे वो माइनस में लेंगे। H डैश क्या लेंगे, माइनस में लेंगे। H डैश की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, माइनस में आएगी, माइनस। तो m की वैल्यू माइनस एक आएगी, क्योंकि अक्ष से ऊपर की ऊंचाइयां धनात्मक, नीचे की ऊंचाइयां ऋणात्मक लेते हैं। तो ये इस प्रकार से आ गया, m का मान माइनस एक रख दें, माइनस एक, तो क्या आ गया, u बराबर कितना आ गया, 50 सेंटीमीटर। इसका अर्थ है प्रतिबिंब लेंस से 50 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा होगा। तो दो चीजें हमें पता चल गई। अब हमें देखिए पावर निकालनी है, और पावर का फार्मूला आप जानते हैं, ये होता है वन अपॉन एफ के। तो पहले हमें एफ निकालना पड़ेगा इसका अर्थ। तो लेंस सूत्र का इस्तेमाल करते हैं, लेंस सूत्र से one upon V minus one upon U बराबर होता है वन अपॉन एफ के। तो v की वैल्यू कितनी हो गई, हमने कहा v की वैल्यू है 50, तो एक बटा पचास माइनस u की वैल्यू माइनस पचास बराबर एक बटा एफ। माइनस के माइनस में गुणा हो गया तो प्लस हो गया एक बटा पचास, यहाँ भी एक बटा पचास, ये हो गया वन अपॉन एफ। तो यानी कि वन अपॉन एफ बराबर किसके हो गया, दो बटे पचास के। तो वन अपॉन एफ बराबर दो बटे पचास है, इसको काट दें तो ये आ गया एक बटे पच्चीस। वन अपॉन एफ बराबर एक बटा पच्चीस, तो एफ बराबर कितना आ गया, पच्चीस सेंटीमीटर। और ये धनात्मक है क्योंकि हम जानते हैं उत्तल लेंस की फोकस दूरी क्या होती है, धनात्मक होती है। तो यहीं पर हमें क्या निकालना है, पावर की वैल्यू निकालनी है, क्योंकि हमें तो पी की वैल्यू कैलकुलेट करनी थी। तो पी बराबर क्या होता है, वन अपॉन एफ के। तो इसको मीटर में बदलना पड़ेगा हमें। देखिए तो ये 25 सेंटीमीटर को लिख लेते हैं 25 बटे सौ मीटर। तो एफ की वैल्यू कितनी आएगी, एक बटे पच्चीस, और सौ कहाँ चले गया ऊपर, तो 25 से काट दिया, 25 चौको सौ, यानी कि ये कितना आ जाएगा हमारे पास, ये आ जाएगा 4 डायोप्टर के बराबर आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, जो हमारे पास पावर है इसके फार्मूले को कैलकुलेट कर सकते हैं। अब अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न है, दो मीटर फोकस दूरी वाले किसी अवतल लेंस की क्षमता ज्ञात कीजिए। तो प्रश्न संख्या हमारे पास तीन है। दो मीटर फोकस दूरी वाले, यही बता रहा है ये दो मीटर फोकस दूरी, यानी कि एफ की वैल्यू कितनी दे दी, दो मीटर। कौन सा लेंस है, अवतल लेंस।
लेंस यह है, और दो मीटर फोकस दूरी वाले अवतल लेंस की क्षमता ज्ञात कीजिए, यानी कि हमें पावर को कैलकुलेट करना है। तो यदि अवतल लेंस है तो हम जानते हैं फोकस दूरी किसमें होगी, माइनस में होगी। तो पावर का formula P is equal to होता है वन अपॉन एफ, तो P is equal to one upon F की वैल्यू माइनस टू, दो से भाग देंगे एक में तो P is equal to आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव, और किसमें आएगा माइनस में, और साथ में क्या आ गया डायोप्टर। इसका अर्थ है उस लेंस की क्षमता माइनस जीरो दशमलव पाँच डायोप्टर होगी। तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, इन क्वेश्चंस को हल कर सकते हैं। तो आप इन्हें नोट कीजिए, फिर हम आगे के क्वेश्चन करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि अब हम प्रश्नावली से शुरू कर रहे हैं, जो कि चैप्टर में सबसे लास्ट में दी हुई है प्रश्नावली, उसके क्वेश्चंस को करते हैं। तो पहला क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है जिसमें जो कि इस प्रकार से है। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता? ए जल, बी कांच, सी प्लास्टिक और डी मिट्टी। देखिए हमारी लेंस की परिभाषा होती थी कि दो पृष्ठों से घिरा हुआ एक समांगी पारदर्शी माध्यम जिसका कि कम से कम एक अथवा दोनों पृष्ठ क्या हो, गोली हो, इसको हम क्या कहते थे, लेंस कहते थे। इनमें यदि सभी बातों पर यदि आप ध्यान दें तो इसमें देखिए एक शब्द आता है पारदर्शी। यदि माध्यम पारदर्शी नहीं होगा तो उसके द्वारा कभी भी लेंसों का निर्माण नहीं किया जा सकता। अब इसी क्वालिटी को देख करके आप सबसे पहले इसमें देखिए, जल पारदर्शी होता है, कांच भी पारदर्शी होता है, प्लास्टिक भी पारदर्शी होता है। मेन बात है मिट्टी, मिट्टी जो है वो पारदर्शी नहीं होती। इसका अर्थ है इस प्रश्न का जो गलत आंसर है वो क्या है, मिट्टी है। हम कह सकते हैं कि मिट्टी के द्वारा लेंसों को नहीं बनाया जा सकता, लेंस बनाने में मिट्टी को प्रयुक्त नहीं कर सकते। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखें तो क्वेश्चन नंबर वन का क्या हो गया, क्वेश्चन नंबर वन में हम क्या लिखेंगे, डी पार्ट है इसका, मिट्टी, यानी कि मिट्टी के द्वारा लेंस नहीं बनाए जा सकते। क्वेश्चन नंबर टू है, किसी बिंब का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी, सीधा तथा बिंब से बड़ा पाया गया, वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए। देखिए कौन सी बात कर रहा है क्वेश्चन नंबर टू में, अवतल दर्पण की बात कर रहा है, अवतल दर्पण। तो अवतल दर्पण द्वारा जितने भी प्रतिबिंब बनते हैं मैक्सिमम, वे सारे के सारे उल्टे बनते हैं। केवल एक स्थिति ऐसी होती है जिसमें कि ध्रुव तथा प्रथम फोकस के बीच में यदि वस्तु रखेंगे तो उसका क्या होता है, एक आभासी प्रतिबिंब बनता है, सीधा प्रतिबिंब बनता है, और आभासी इसलिए बनता है क्योंकि दर्पण के पीछे की तरफ बनता है। तो अब यदि यहां पर हम देखें कि अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब आभासी, सीधा तथा बिंब से बड़ा पाया गया, तो ये तीनों ही स्थितियां कब आती है, जबकि हमने आपको छह विभिन्न पोजीशंस पे डायग्राम बताए थे, वस्तु को छह विभिन्न स्थितियों पर रख करके जब प्रतिबिंबों का निर्माण किया था अवतल दर्पण से, तो वहां आप जाकर के देखिएगा जो सबसे लास्ट वाला ऑप्शन होता है जिसमें कि हम फोकस और ध्रुव के बीच में रखते हैं, वहां पर ऐसा प्रतिबिंब हमें प्राप्त होता है। तो ये हमारा क्या आ गया कि कहाँ कहाँ पर होनी चाहिए, इसमें जो डी पार्ट है कि दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच होनी चाहिए, तो दूसरे का क्या है, डी पार्ट है, दर्पण के ध्रुव व मुख्य फोकस के बीच, फोकस के बीच होनी चाहिए। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड देखें। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, किसी बिंब का वास्तविक तथा समान साइज का प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए बिंब को उत्तल लेंस के सामने कहां रखना, कहां रखें। तो देखिए यहां है उत्तल लेंस के सामने, इसमें भी हमने जब आपको डायग्राम बनाए थे तो उत्तल लेंस के भी हमने छह पोजीशंस पर वस्तु को रख करके आपके लिए किरण आरेख तैयार किए थे। वहां पर आप देखेंगे तो वस्तु के बराबर जो प्रतिबिंब बनता है वह केवल बनता है जब वस्तु फोकस दूरी की दुगनी दूरी पर रखी हो, जिसे हम किससे प्रदर्शित करते थे, वक्रता केंद्र से प्रदर्शित करते थे, और जिसका मान टू एफ के बराबर होता था। यदि वहां वस्तु में रखेंगे तो वस्तु का समान आकार का प्रतिबिंब बनता है। तो क्या है, वास्तविक तथा समान आकार का प्रतिबिंब बनाने के लिए बिंब को उत्तल लेंस के कहां रखना पड़ेगा, हम तीसरा पार्ट कहेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा जो है, इसका जो आंसर सही है वो है फोकस दूरी की दुगनी दूरी पर, यानी कि बी पार्ट में फोकस दूरी की दुगनी दूरी पर, जिसे हम वक्रता केंद्र भी कहते हैं। अब चौथा प्रश्न देखें, किसी गोली दर्पण तथा किसी पतले गोली लेंस दोनों की फोकस दूरियां माइनस पंद्रह है, दर्पण तथा लेंस संभवतः हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर में क्या रहा है कि जो फोकस दूरियां हैं एफ का मान है दोनों में माइनस पंद्रह है, तो दर्पण में क्या होगा। देखिए चिन्ह परिपाटी हमारी ये कहती है कि यह यदि मैं एक दर्पण बना लूं, मान लेते मैंने अवतल दर्पण बनाया, आप जानते हैं अवतल दर्पण का जो फोकस होता है मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरणें अपवर्तन के पश्चात कहां से जाती हैं, फोकस से होकर के जाती हैं। तो यही बिंदु क्या होता है, फोकस होता है। तो यदि यह दर्पण के इधर की ओर बाईं तरफ स्थित है तो ये फोकस क्या होता है, माइनस में होता है, माइनस एफ होता है। अब यहीं पर हम यदि उत्तल दर्पण की बात कहते हैं, उत्तल दर्पण इस प्रकार से होता है, तो मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरणें, ये हमारा क्या है, उत्तल दर्पण है, आ, परावर्तन के पश्चात इस प्रकार से निकल जाती है। तो इसको पीछे मिलाते थे तो क्या होता था, एक निश्चित बिंदु से आती है प्रतीत होती थी। तो ये हमारा क्या होता था, फोकस, और ये फोकस हमारा क्या होता है, धनात्मक होता है। तो हमें माइनस में दिया है इसलिए कौन सा दर्पण होगा, अवतल दर्पण। तो दर्पण तो हमें पता चल गया, दर्पण कौन सा होगा, अवतल। अब फोकस दूरी माइनस में किसकी होती है, लेंसों के लिए यदि देखा जाए तो लेंस कौन से होंगे। यदि उत्तल लेंस की बात करें तो उत्तल लेंस इस प्रकार का होता है, मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरणें अपवर्तन के पश्चात कहां से होकर के चली जाती हैं, इस प्रकार से चली जाती हैं। तो ये फोकस दूरी हमारी क्या होती है, पॉजिटिव होती है, धनात्मक होती है। लेकिन यदि अवतल दर्पण, अवतल लेंस की बात करें तो अवतल लेंस इस प्रकार से होता है, ये मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरणें अपवर्तन के पश्चात इस प्रकार से निकल जाती हैं।
और इनको पीछे मिलाएं तो एक निश्चित बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है। ये फोकस दूरी हमारी कौन सी होती है, ये फोकस दूरी होती है माइनस में। तो इसका मतलब है दर्पण भी अवतल होगा ये वाला, और लेंस भी क्या होगा, अवतल होगा। तो लेंस भी क्या होगा, अवतल होगा। तो इस प्रकार से इसे समझ सकते हैं। अगला प्रश्न देखें, प्रश्न संख्या पांच, किसी दर्पण से आप चाहें कितनी ही दूरी पर खड़े रहें, आपका प्रतिबिंब सदैव सीधा प्रतीत होता है, संभवतः दर्पण है। देखिए, एक तो समतल दर्पण ऐसा होता है कि जिसमें बना हुआ प्रतिबिंब हमेशा सीधा होता है, पहली बात। और दूसरा हमारा जो दर्पण होता है वो तो उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण में भी जो प्रतिबिंब बनता है वह सीधा ही प्रतिबिंब बनता है। और इसी बात का उपयोग करके हम क्या करते थे, गाड़ियों के जो रियर व्यू वाला मिरर होता था, यानी कि पीछे देखने वाला जो हमारा दर्पण होता है, उसमें हम उत्तल दर्पण का उपयोग करते थे। तो इस हिसाब से देखा जाए तो इसका जो आंसर डी होगा क्वेश्चन नंबर फाइव का, क्वेश्चन नंबर फाइव का देखा जाए तो जो डी पार्ट है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि वो क्या हो सकता है, समतल तो होगा ही तथा उत्तल, उत्तल दर्पण, इन दोनों में ही प्रतिबिंब क्या बनता है, हमेशा सीधा बनता है। अगला प्रश्न संख्या छह, किसी शब्दकोश डिक्शनरी में पाए गए शब्द, छोटे शब्द अक्षरों को पढ़ते समय आप निम्न में से कौन सा लेंस पसंद करेंगे। देखिए शब्दकोश में जो हमारी डिक्शनरी होती है उसमें अक्षर क्या होते हैं, छोटे छोटे होते हैं। तो किस प्रकार के लेंस का उपयोग करेंगे, सीधे हम देख सकते हैं इन्होंने दो फोकस दूरी, एक तो फोकस दूरी बड़ी होनी चाहिए, तो फोकस दूरी कितनी दी है, पचास सेंटीमीटर, और दूसरी इसमें दे रखी पांच सेंटीमीटर, तो पक्का पचास सेंटीमीटर वाला फोकस दूरी लेंगे। दूसरा इसमें आता है उत्तल लेंस या अवतल लेंस, तो हम कौन से किसका प्रयोग करेंगे, अवतल लेंस का प्रयोग करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो हमारा होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन कौन सा दिया है इसमें, बी दिया है, पचास सेंटीमीटर एफ का अवतल लेंस, ये प्रयोग करेंगे। अगला प्रश्न देखें, प्रश्न संख्या सात, पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी के एक अवतल दर्पण का उपयोग करके, किसका, अवतल दर्पण का उपयोग करके हम किसी बिंब का सीधा प्रतिबिंब बनाना चाहते हैं। बिंब का दर्पण से दूरी का परिसर क्या होना चाहिए, प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी हो, प्रतिबिंब बिंब से बड़ा है अथवा छोटा, इस स्थिति में प्रतिबिंब बनाने का एक किरण आरेख बनाइए। देखिए अवतल दर्पण से जितने भी प्रतिबिंब बनते हैं, मैक्सिमम प्रतिबिंब, वह सारे के सारे कैसे बनते हैं हम जानते हैं, वह बनते हैं उल्टे। और यदि सीधा प्रतिबिंब बनना है तो उसके लिए एक ही स्थिति है कि वस्तु को कहां रखा जाए, वस्तु को ध्रुव तथा प्रथम फोकस के बीच में रखा जाए। ध्रुव तथा फोकस के बीच में यदि रख दें तो उसका सीधा प्रतिबिंब बनेगा, लेकिन वो आभासी भी होता है और वो हम जानते हैं वस्तु से बड़ा भी होता है। तो उसी का डायग्राम बना लेते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा सेवन हो गया। ये हमने कौन सा लेना है, इसमें अवतल दर्पण लेना है, तो इस प्रकार से हमने एक अवतल दर्पण ले लिया।
ये मुख्य अक्ष आ गई, ये मान लेते हैं उसकी क्या है फोकस, ये क्या है वक्रता के अंदर सी, हमने यहां पर वस्तु को रख दिया है। तो अब वस्तु से दो किरणें हम डालेंगे, एक को इस प्रकार से डाला हमने सीधा, ये ऐसे गई और मुख्य अक्ष के समांतर है तो कहां से होकर के जाएगी, सीधे फोकस से होकर के पास हो गई। एक तो ये किरण आ गई, दूसरी किरण, दो स्थितियां आप बना सकते हैं दूसरी किरण में, या तो आप उसको सीधे सी से ले जा लीजिए, जैसे मैं यहां से इसमें इनको मिलाती हुई एक सीधी रेखा खींच दी मैंने ऐसे, यह सीधे यहां दर्पण से टकराएगी तो जिस दिशा में जाएगी उसी दिशा में वापस आ जाएगी। अब इन दोनों किरणों को यदि पीछे की ओर मिलाएं, क्योंकि आगे तो जैसे जैसे जा रही है आकार बड़ा हो रहा है इनका, तो यदि पीछे की ओर मिलाएं इस प्रकार से, इसको भी पीछे मिलाएं तो ऐसा लगता है ये इस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है। तो यहां पर क्या बनेगा, प्रतिबिंब का निर्माण होगा। हम देख रहे हैं वस्तु इतनी है, प्रतिबिंब इतना बड़ा है, तो प्रतिबिंब क्या होगा, एक तो हम देख रहे हैं सीधा, दूसरा वास्तव में प्रकाश किरणें नहीं कट रही हैं इस स्थान पर, यानी कि क्या है, आभासी। और तीसरी स्थिति क्या है, बड़ा, वस्तु से बड़ा होता है। तो इस प्रकार से हम इसे समझ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, निम्न स्थितियों में प्रयुक्त दर्पण का प्रकार बताइए। क्वेश्चन नंबर एट है, ए पार्ट में क्या कह रहा है, किसी कार का अग्रदीप यानी कि कार की हेडलाइट, हेडलाइट, देखिए हेडलाइट कहा था हमने, और दूसरा आपको बताया था हमने सर्च लाइट हमने बताया था, आ, हमने आपको बताया था टॉर्च। इन सब में जो दर्पण का उपयोग करते हैं उसे करते हैं अवतल दर्पण। और अवतल दर्पण का क्यों उपयोग करते हैं, कारण क्या है, क्योंकि अवतल दर्पण में यदि फोकस पर हम क्या रख दें, कोई प्रकाश स्रोत रख दें, जैसे कि हम इसमें हेडलाइट में क्या रखेंगे, अवतल दर्पण लिया और उसके फोकस पर हमने क्या कर दिया, यहीं पे डायग्राम भी बना के बता देते हैं आपको। ये हमने एक अवतल दर्पण ले लिया, ये इसकी मान लेते हैं ये फोकस है, फोकस पर ही हमने क्या रख दिया, एक बल्ब रख दिया, प्रकाश स्रोत रख दिया, तो प्रकाश स्रोत से किरणें इस प्रकार से जाएगी। अब जो भी किरणें प्रकाश स्रोत से जाएगी वो दर्पण से परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के क्या हो जाएगी, समांतर हो जाएगी। इस प्रकार से मुख्य अक्ष के क्या हो गई, ये समांतर हो गई। तो जब समांतर होगी तो ये बीम बड़ी दूरी तक जाएगी, क्योंकि ये सारी किरणें एक दूसरे के समांतर हैं। इसलिए हेडलाइटों में अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। कौन सा, अवतल दर्पण। तो मुझे लग रहा है बात समझ में आ गई होगी आपको। अगला है किसी वाहन का पार्श्व या पश्च दृश्य दर्पण, पश्च दृश्य दर्पण, तो जो रियर व्यू वाला हमारा दर्पण होता है, अभी हमने बात करी, उसके लिए उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है। तो बी में किसका उपयोग करेंगे, उत्तल दर्पण। और क्या उत्तल दर्पण की खास बात बताई थी मैंने? एक तो इसके द्वारा जो प्रतिबिंब बनते हैं वो क्या होते हैं? सीधे होते हैं। दूसरी बात, क्योंकि ये बाहर की ओर फैला हुआ दर्पण होता है, जैसे कि हमने यहां पर बना रखा है, ये फैला हुआ होता है, तो ये पीछे के बड़े क्षेत्रफल को कवर कर लेता है अपने छोटे से दर्पण में। तो गाड़ी के पीछे का बड़ा सा हिस्सा इस छोटे से दर्पण में दिखाई देता है। भले ही वस्तुएं छोटी दिखती हैं लेकिन उनके प्रतिबिंब भी हमें सीधे प्राप्त होते हैं। इन दो गुणों के कारण इसका उपयोग दर्पण में पश्च दृश्य देखने के लिए उपयोग में लाया जाता है। तीसरा है सी, सौर भट्टी। सी में क्या है? सौर भट्टी। पहली बात तो सौर भट्टी क्या होती है? सौर भट्टी का अर्थ होता है एक ऐसा यंत्र जिसमें सौर ऊर्जा के द्वारा किसी एक स्थान का तापमान बहुत अधिक बढ़ा दिया जाता है, और तापमान बढ़ा होगा तो वहां पर आप कोई ऐसी चीज रखे जिसको गर्म करना है, जिसको पिघलाना है, वो काम कर सकते हैं। तो सौर भट्टी में इस्तेमाल किया जाता है अवतल दर्पण का। अब अवतल दर्पण का कैसे उपयोग करेंगे? ये मैंने अवतल दर्पण लगा दिया। अवतल दर्पण क्या करता है कि जितनी भी किरणें आती है मुख्य अक्ष के समांतर, इस प्रकार से जितनी भी किरणें आएंगी, एंगल से नहीं, मुख्य अक्ष के समांतर, ये हमने मुख्य अक्ष ले ली, तो इसके समांतर जितनी भी किरणें आती है इन सब किरणों को क्या करता है? फोकस कर देता है अपने फोकस पर, अपने फोकस से भेज देता है। तो अवतल दर्पण का उपयोग करेंगे तो सूर्य से जितनी किरणें आएंगी वे सारी फोकस कहाँ हो जाएंगी? अवतल दर्पण के फोकस पर। और उस बिंदु पर हम क्या रख देंगे? भट्टी रख देंगे, तो वहां का तापमान क्या हो जाएगा? ज्यादा हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम किसका उपयोग करते हैं? अवतल दर्पण का। सौर भट्टी में अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। तो इस प्रकार से कर सकते हैं। आप इन्हें नोट कीजिए, फिर हम आगे से कंटिन्यू करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, जो कि इस प्रकार से है। किसी उत्तल लेंस का आधा भाग काले कागज से ढक दिया गया, क्या इस लेंस, क्या यह लेंस किसी बिंब का पूरा प्रतिबिंब बना पाएगा? अपने उत्तर की प्रयोग द्वारा जांच कीजिए, अपने प्रेक्षणों की व्याख्या कीजिए। तो देखिए ये क्या कर रहा है, क्वेश्चन नंबर हमारा है नाइन। इसके अनुसार हमने एक इस प्रकार से एक उत्तल लेंस लिया और ये मान लेते हैं ये इसकी मुख्य अक्ष है। हमने नीचे वाले हिस्से को किसी कागज से ढक दिया। तो अब कहते हैं यदि हमने कोई एक यहां पर हम कह सकते हैं कोई वस्तु के द्वारा इसका प्रतिबिंब बनाए तो क्या वस्तु का पूरा प्रतिबिंब बनेगा? तो देखते हैं, हमने मान लेते हैं यह हमारा क्या है, फोकस, ये क्या है उसका वक्रता केंद्र यानी कि टू एफ या सी कहते हैं जिसे। यहां पर हमने क्या रख ली, एक वस्तु रख ली। तो अब वस्तु से हम क्या करते हैं, प्रकाश किरणें भेजते हैं। तो ये हमने एक प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर भेज दी। तो मान लेते हैं ये वस्तु का फोकस है, तो प्रकाश किरण कहाँ चली आएगी, फोकस से होकर के ऐसे चली गई।
अब दूसरी प्रकाश किरण हम कैसे भेज सकते थे? हम फोकस से भेजते तो ये ऐसे टकरा करके और मुख्य अक्ष के समांतर ऐसी चली जाती। पर ये नीचे वाला हिस्सा तो क्या है, हमने काले कागज से उसको ढका हुआ है, तो जरूरी नहीं है हमें यहां से भेजना होता। हम यदि यहां से भी एक किरण भेजते, मान लो मैं ये ढका हुआ नहीं होता, तो एक तरीका क्या था कि मैं इसके प्रकाशिक केंद्र यानी कि ओ से यदि प्रकाश किरण भेजता तो वो भी इस तरीके से जाती और कहीं पर ये दोनों किरणें एक दूसरे को काट लेती। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि यदि यह प्रकाश किरण यहां से नहीं जाएगी तो और कोई प्रकाश किरण नहीं टकराएगी। देखिए एक और प्रकाश किरण बनाते हैं, ये प्रकाश किरण तो मुख्य अक्ष समांतर थी, दूसरी प्रकाश किरणों को मैं सीधे ऐसे ले गया, बीच में ले गया, तो ये प्रकाश किरण भी क्या होगा, क्योंकि लेंस है तो अपने क्या करेगा, ये आधार की तरफ या मुख्य अक्ष की तरफ इसको मोड़ देगा उत्तल लेंस, तो ये मोड़ता है तो ये इस प्रकार से जाती है प्रकाश किरण। और आप देखेंगे जहां पर ये, ये वाली किरण टकराई इतनी थी, यदि इतने हिस्से को मैं काला न करता तो ये दूसरी प्रकाश किरण प्रकाशिक केंद्र से जाती, यहां पर वस्तु का प्रतिबिंब बनाती, पर ये नहीं गई तो दूसरी को भेजेंगे तो वह भी यहीं पर क्या करेगी, मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरण को काटेगी, तो वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, हमने कहा यहां पर बन जाएगा। तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, यह बता सकते हैं कि यदि हम आधे हिस्से को लेंस के हिस्से को पेंट कर दे काले पेंट से या कागज चिपका दे तो भी वस्तु का पूरा प्रतिबिंब बनेगा। तो यहां क्लियर हो गया। अगला है प्रश्न संख्या 10। 5 सेंटीमीटर लंबा कोई बिंब 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी अभिसारी, अभिसारी यानी कि उत्तल लेंस आप जानते हैं, से 25 सेंटीमीटर दूरी पर रखा जाता है। प्रकाश किरण आरेख खींचकर, खींचकर बनने वाले प्रतिबिंब की स्थिति, साइज तथा प्रकृति ज्ञात कीजिए। तो क्या कहा इन्होंने, 5 सेंटीमीटर लंबा कोई बिंब, क्वेश्चन नंबर हमारा है 10, तो यानी कि हमें वस्तु की ऊंचाई या लंबाई कह लीजिए, ये दे दी हमें 5 सेंटीमीटर, इसको हम ऐसे प्रदर्शित करते हैं। कोई बिंब 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी अभिसारी लेंस से, यानी कि हमें फोकस दूरी कितनी दे दी, 10 सेंटीमीटर। कौन सा लेंस है, हम कहेंगे उत्तल लेंस, उत्तल लेंस, अभिसारी लेंस यानी कि उत्तल लेंस है। अब उत्तल लेंस होगा तो आप जानते हैं फोकस दूरी क्या होगी, धनात्मक होगी, यहाँ हमें ये पता चल गया। अभिसारी लेंस से 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा है, यानी कि यह क्या रखा है हमने, कोई लम इतना बिंब, यानी कि वस्तु की दूरी दे दी u बराबर 25 सेंटीमीटर। आप जानते हैं 25 सेंटीमीटर यदि वस्तु है तो इसको हम माइनस से रिप्रेजेंट करेंगे। अब हमें क्या क्या पता करना है, प्रतिबिंब की स्थिति, साइज, प्रकृति। प्रतिबिंब की, प्रतिबिंब की क्या क्या चीजें पता करनी है, स्थिति, साइज, प्रकृति। स्थिति का अर्थ कहां बनेगा? साइज का मतलब वस्तु का आकार तो ये है, प्रतिबिंब का आकार क्या होगा और उसकी प्रकृति क्या होगी। प्रकृति मतलब वो आभासी है, वास्तविक है, सीधा है, उल्टा है, ये हमें बताना है। तो कैसे करेंगे? हमें देखिए u का मान भी पता है, f का मान भी पता है, तो पहले v, v का मान निकाल लेते हैं, स्थिति पता चल जाएगी। तो हम जानते हैं चूंकि वन अपॉन we और क्योंकि लेंस है तो माइनस वन अपॉन यू बराबर होता है वन अपॉन एफ के। वन अपॉन वी, हमें तो v चाहिए, ये हो जाएगा one upon F plus one upon U. Values put कर लीजिए। वन अपॉन एफ की वैल्यू कितनी आ गई, ये होगी दस। यू का मान माइनस में है तो ये माइनस एक बटा क्या हो जाएगा पच्चीस, क्योंकि ये प्लस था नीचे माइनस पच्चीस है, प्लस की माइनस में गुणा होगी, माइनस आ गया। तो इनका एलसीएम कितना ले लेंगे हम, मान का पचास ले लेते हैं। दस पंजे पचास, पच्चीस दूनी पचास, यानी कि हो गया तीन बटे पचास। वन अपॉन वी का मान आ गया हमारा तीन बटे पचास। तो v का मान क्या आ जाएगा, v बराबर हो जाएगा पचास बटे तीन सेंटीमीटर। यानी कि हम क्या लिख सकते हैं, v का मान हमारा हो गया पचास बटे तीन, तो तीन से काट देंगे, तीन एकम तीन, तीन छिंग अट्ठारह और फिर तीन छिंग अट्ठारह इतने सेंटीमीटर पे बनेगा प्रतिबिंब। तो v की हमें स्थिति पता चल गई। अब साइज कैसे पता चलेगा? साइज पता करने के लिए हम जानते हैं चूंकि m बराबर होता है v अपॉन यू, अब बराबर हमारा होता है h डैश अपॉन एच के, तो हम इन दोनों का इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए v का मान हमें पता है, इसका मान पचास बटे तीन लिख लेते हैं, ये हो गया पचास बटे गुणा, देखिए v का मान तो पचास बटे तीन लिख दिया है, अब u का मान कितना है, u का मान हमारे को दिया हुआ है माइनस पच्चीस, तो इसे लिख लेंगे माइनस पच्चीस बराबर h डैश, ये तो हमें ज्ञात करना है, और बटे h, h का मान कितना है, h का मान हमें दिया है पाँच सेंटीमीटर, ये यहाँ लिख लेंगे पाँच, तो h डैश तो इधर रख दिया मैंने, पाँच की इधर गुणा कर दी, तो ये हो गया पचास गुणा पाँच बटे माइनस तीन गुणा पच्चीस, ये माइनस इधर ले आए आगे, तो पच्चीस से काटेंगे, पच्चीस दूनी पचास, पाँच दूनी दस बटे माइनस तीन, तो एच डैश बराबर माइनस दस बटे तीन, तीन से काट देंगे, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तो तीन दशमलव तीन सेंटीमीटर प्रतिबिंब का आकार आ गया। वस्तु का आकार है बड़ा, प्रतिबिंब का आकार क्या है, छोटा। तो हम कहेंगे जो साइज बनेगा वो क्या बनेगा, छोटा बनेगा, यानी कि वस्तु छोटी बनेगी। तो ये तो हमें पता चल गया वस्तु से छोटी बनेगी। अब इसका हम डायग्राम बना लेते हैं। तो डायग्राम बनाएं तो ये हमने क्या बना दिया, एक उत्तल लेंस बना दिया। ये मान लेते हैं उसकी मुख्य अक्ष है। ये हमने क्या ले ली, फोकस दूरी ले ली। ये फोकस दूरी का दुगना हो गया टू एफ, क्योंकि ओ से लेके एफ तक की दूरी कितनी दी है हमें, ये फोकस दूरी दी है प्लस टेन, तो ये तो इधर की तरफ है, इधर भी इतनी इतनी डिस्टेंस पे हमने लिया, तो 25 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे वस्तु रखी है इधर की ओर, तो हमने यहाँ पर क्या कर दी, वस्तु बना दी।
तो यहाँ से अब दो किरणें भेजी हमने, एक किरण ये मुख्य अक्ष के समांतर गई और ये कहाँ से चलेगी, हमारे फोकस से चलेगी, और दूसरी प्रकाश किरण सीधी यहाँ से चलेगी। तो ये यहाँ से जाएगी तो सीधे हम देख रहे हैं प्रतिबिंब यहाँ पर बनेगा। तो प्रतिबिंब हम देख रहे हैं उल्टा बन रहा है, यहाँ माइनस का निशान ये भी बताता था कि प्रतिबिंब क्या बन रहा है, उल्टा बन रहा है। तो प्रतिबिंब उल्टा बनेगा, छोटा बनेगा, वास्तविक बनेगा, क्योंकि किरणें वास्तव में मिल रही है, वास्तविक बनेगा। तो उल्टा, छोटा और वास्तविक बनता है, और इस प्रकार से हम इस प्रश्न को हल कर सकते हैं। तो फिर आप इसे नोट कीजिए, फिर हम आगे कंटिन्यू करते हैं। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, जो कि इस प्रकार से है। 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी का कोई अवतल लेंस किसी बिंब का प्रतिबिंब, बिंब का प्रतिबिंब लेंस से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर बनाता है। बिंब लेंस से कितनी दूरी पर स्थित होगा, किरण आरेख खींचिए। तो हमें क्या क्या दे दिया, 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी, यानी कि क्वेश्चन नंबर हमारा है 11, और ये हमको दे दिया है 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी, यानी कि एफ की वैल्यू कितनी दे दी, 15 सेंटीमीटर। कौन सा लेंस है हम ये भी देख लेंगे, अवतल लेंस है, अवतल लेंस, तो अवतल लेंस है। और प्रतिबिंब कितना है, 10 सेंटीमीटर की दूरी पर बनाता है। प्रतिबिंब यानी कि हमें v की वैल्यू कितनी दे दी, 10 सेंटीमीटर दूरी पर बनता है। बिंब लेंस से कितनी दूरी पर स्थित है, यानी कि हमें u की वैल्यू को क्या करना है, कैलकुलेट करना है। तो इस प्रश्न को कैसे करेंगे, देखिए अवतल लेंस है इसलिए फोकस दूरी इसकी क्या होगी, माइनस में होगी। और अवतल लेंस के द्वारा जो भी प्रतिबिंब बनते हैं वह आभासी बनते हैं, यह आपको भी पता है। जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा बनता है, हम लिखते हैं आभासी। यदि आभासी बनेगा तो लेफ्ट साइड पर ही बनेगा, तो ये माइनस में ही इसको लिया जाएगा। तो u की वैल्यू क्या होगी, लिखते हैं वन अपॉन लेंस सूत्र से one upon v minus one upon u बराबर होता है वन अपॉन एफ के। तो हमें तो u की वैल्यू चाहिए, तो u को इधर ले जा लेते हैं, one upon v minus one upon f बराबर वन अपॉन यू के। तो वैल्यूज पुट करें, वन अपॉन वी का मान कितना है, माइनस दस, माइनस वन अपॉन एफ का मान कितना है, माइनस पंद्रह, माइनस पंद्रह बराबर वन अपॉन यू. तो माइनस से माइनस कट गया, तो ये सीधा आ गया माइनस एक बटा दस प्लस एक बटा पंद्रह बराबर एक बटा यू के। दोनों का एलसीएम कितना हो गया, तीस, तो ये हो गया माइनस तीन और प्लस दो बराबर एक बटा यू. तो कितना आ जाएगा ये यू बराबर आ जाएगा, वन अपॉन यू बराबर आ जाएगा ये माइनस एक बटा तीस। माइनस एक बटा तीस का अर्थ हो गया कि u का मान कितना हो गया, तीस सेंटीमीटर, और किसमें, माइनस में, क्योंकि दोनों तरफ पलट देंगे, इधर भी पलट दिया इधर भी पलट दिया, तो u का मान माइनस तीस सेंटीमीटर होगा। तो वस्तु माइनस तीस सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर रखेंगे। अब और क्या कह रहा है ये हमारे से, किरण आरेख तो बनाने के लिए क्या रहा है, बिंब लेंस से कितनी दूरी पर स्थित है, बस किरण आरेख बनाना है। तो बनाते हैं अवतल लेंस, ये हमने एक अवतल लेंस बना दिया।
यह हमने एक अवतल लेंस बना दिया, ये मुख्य अक्ष बना दी। फोकस दूरी कितनी है, पंद्रह है, तो ये हमने क्या कर दी, फोकस दूरी ये पंद्रह ले ली। और जिसकी जो डबल होगी वो टू एफ जो होगी वो कितनी होगी, तीस होगी। वस्तु कहाँ पर रखी हुई है यह हमने अभी कैलकुलेट करके निकाला है। हमें प्रतिबिंब बताया था माइनस दस सेंटीमीटर की दूरी पर, वस्तु कहाँ है तीस सेंटीमीटर, तो वस्तु तो यहाँ पर रखी हुई है। और प्रतिबिंब कैसे बनेगा, एक मुख्य अक्ष के समांतर ऐसी रेखा खींच दीजिए। तो मुख्य अक्ष के समांतर आपने ऐसी रेखा खींची तो ये कहाँ से होकर के जाएगी, ये बाहर की ओर चली जाएगी, ऐसी चली जाएगी। और दूसरी जो प्रकाश किरण है वह आप चाहें तो सीधे वक्रता केंद्र यहाँ से भेज दीजिए। तो ये हम भेज देते हैं क्योंकि हमारा प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, दस पर बन रहा है, तो दूसरी प्रकाश किरण यहाँ से भेज दीजिए। तो ये बिना विचलित हुए प्रकाशिक केंद्र से बिना विचलित हुए चली जाएगी। अब इन दोनों को यदि आपस में मिलाया जाए, इसको पीछे की ओर ले जाया जाए, तो ये प्रतिबिंब यहाँ पर बनेगा। तो यह प्रतिबिंब O तथा F के बीच में बनेगा और इसकी जो दूरी होगी वो कितनी होगी, 10 सेंटीमीटर की दूरी पर होगा। तो प्रतिबिंब छोटा बनेगा, आभासी बनेगा और वस्तु से छोटा बनेगा, यह हमें स्पष्ट हो गया है। अगला प्रश्न देखें, प्रश्न संख्या 11 के बाद बारहवां। 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी उत्तल दर्पण से कोई बिंब 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा है, प्रतिबिंब की स्थिति तथा प्रकृति ज्ञात कीजिए। दोनों चीजें सेम है, अब की बार उत्तल दर्पण ले लिया, सब चीजें बाकी सेम है। तो अब की बार बारहवें में क्या ले लिया, उत्तल दर्पण। तो उत्तल दर्पण ले लिया, क्या क्या दिया है हमें, बिल्कुल इसी की तरह दिया है। फोकस दूरी तो हमें दे दी पंद्रह सेंटीमीटर, और अब की बार प्रतिबिंब की जगह बिंब दिया है। बिंब यानी कि u का मान हमारे को दे दिया, कितना दिया है, जैसे यहाँ पर दिया है दस सेंटीमीटर दिया था, यहाँ पर भी इन्होंने दस सेंटीमीटर दे दिया। अब देखिए उत्तल दर्पण के बारे में बात करें तो उत्तल दर्पण कैसा होता है, उत्तल दर्पण इस प्रकार से होता है। तो उत्तल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है वो कैसी होती है उत्तल दर्पण की फोकस दूरी, क्योंकि इसका फोकस इधर की तरफ होता है इसलिए ये होती है धनात्मक, तो एफ का मान ले लेंगे धनात्मक, और यू तो आप जानते हैं ये हमेशा ऋणात्मक ही होता है। तो यहां से हम v की वैल्यू निकाल लेंगे। तो दर्पण सूत्र होता है one upon v plus one upon u बराबर वन अपॉन एफ। तो वैल्यूज निकालें तो हमें तो v की वैल्यू चाहिए वन अपॉन we बराबर one upon f minus one upon u। One upon f का मान कितना हो गया पंद्रह सेंटीमीटर, एक बटे पंद्रह, माइनस वन अपॉन यू का मान कितना माइनस दस माइनस दस, तो ये कितना आ जाएगा एक बटे पंद्रह प्लस एक बटा दस, दोनों का एलसीएम कितना हो गया तीस, पंद्रह दूनी तीस, दस दिया तीस, यानी कि हो गया पांच बटे तीस। वन अपॉन वी बराबर पांच बटे तीस यानी कि एक बटा छह, तो v का मान कितना हो गया छह सेंटीमीटर। तो प्रतिबिंब की स्थिति हमें पता चल गई छह सेंटीमीटर है, और मेन बात यह धनात्मक आ रही है, इसका मतलब प्रतिबिंब इधर की ओर बनेगा, तो ये हमें पता चल गया। सेकंड हमें क्या पूछ रहा था ये, कि बारहवें प्रश्न में प्रतिबिंब की स्थिति तथा प्रकृति बताइए। तो हमने प्रतिबिंब की स्थिति भी बता दी और किस प्रकार का है ये भी बता दिया। हम्म। स्थिति और प्रकृति बताई। तो देखो स्थिति तो ये हो गई कि छह सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगा, और प्रकृति क्या होगी, क्योंकि उत्तल दर्पण के द्वारा जो प्रतिबिंब बनेगा वह क्या होगा, वास्तविक प्रतिबिंब बनेगा। यह इधर की ओर बनेगा, सॉरी आभासी प्रतिबिंब बनेगा, क्योंकि प्रकाश किरणें इधर से ही आ जाएंगी, इसलिए क्या होगा, ये आभासी बनेगा। वास्तविक तो तब बनता यदि ये टकरा के इधर ही आता। तो छह सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगा, दर्पण के इधर की ओर बनेगा, क्या बनेगा, आभासी बनेगा। तो इस प्रकार से हम इसे कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो हम प्रश्न संख्या कौन सा है, तेरहवां करेंगे। इसके अनुसार एक समतल दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन प्लस वन है, इसका क्या अर्थ है? यानी कि इसमें दे दिया आवर्धन m का मान क्या दे दिया, प्लस वन है। इसका अर्थ यह है कि जो प्रतिबिंब की ऊंचाई या लंबाई होगी वो वस्तु की लंबाई के बराबर होगी। तो लिखेंगे प्रतिबिंब की ऊंचाई बराबर होगी वस्तु की ऊंचाई के बराबर, दोनों का आकार सेम बनेगा, वस्तु का भी और प्रतिबिंब का भी। क्वेश्चन नंबर 14 में देखें, पांच सेंटीमीटर लंबाई का कोई बिंब 30 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या के किसी उत्तल दर्पण के सामने 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया। प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति तथा साइज बताइए। तो क्या क्या हमें दे दिया क्वेश्चन नंबर 14 में, ये हमें दे दिया है पांच सेंटीमीटर लंबाई का कोई, पांच सेंटीमीटर लंबाई का कोई बिंब, यानी कि हमें h का मान दे दिया पांच सेंटीमीटर। सेकंड हमें दिया है कोई बिंब तीन सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या, यानी कि r का मान दे दिया तीस सेंटीमीटर। किसी उत्तल दर्पण, कौन सा दर्पण है, उत्तल दर्पण, ये भी हमें पता होना चाहिए। उत्तल दर्पण के सामने 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है, तो u का मान हमें कितना दे दिया, 20 सेंटीमीटर भी दे दिया। तो प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति, साइज, स्थिति, प्रकृति और साइज, तीन चीजें हमें ज्ञात करनी है प्रतिबिंब के संदर्भ में। तो उत्तल दर्पण है, देखिए यदि उत्तल दर्पण होगा तो निश्चित रूप से जो आर की वैल्यू होगी वो क्या होगी, धनात्मक होगी। तो आर का मान, सॉरी एफ की वैल्यू भी धनात्मक होगी, आर की वैल्यू भी धनात्मक होगी। तो एफ बराबर क्या होता है, एफ बराबर होता है आर बटे दो के। तो तीस का आधा करेंगे यानी कि कितना हो गया, पंद्रह सेंटीमीटर। क्योंकि फोकस दूरी बराबर होती है वक्रता त्रिज्या बटे दो, वक्रता त्रिज्या आर तीस है तो तीस में दो का भाग देंगे पंद्रह सेंटीमीटर आ गया। और ये एफ का मान क्या होगा, धनात्मक होगा, ये हमें ध्यान रखना है। यू का मान ऋणात्मक होता है हमेशा ही, तो प्रतिबिंब का मान निकालेंगे तो लेंस सूत्र यूज करेंगे, one upon V minus sorry plus one upon U, क्योंकि दर्पण है बराबर वन अपॉन एफ, इसलिए यहाँ धनात्मक आया। तो हमें क्या निकालनी है वी, तो वन अपॉन वी बराबर one upon F minus one upon U. Values put कर लें, एफ का मान कितना हो गया पंद्रह, तो एक बटे पंद्रह माइनस यू का मान कितना दिया है? माइनस बीस, तो ये आ गया माइनस बीस, तो माइनस की माइनस में होगी तो प्लस आ गया एक बटे पंद्रह प्लस एक बटा बीस, तो क्या आ गया वन अपॉन वी बराबर, ये हम ले सकते हैं इसको पंद्रह गुणा बीस है तो सीधे पंद्रह गुणा बीस ही ले लेते हैं, हो गया बीस प्लस पंद्रह यानी कि हो गया पैंतीस बटे पंद्रह गुणा बीस, तो पांच से काट दें, पांच सते पैंतीस, पांच तिया पंद्रह, यानी कि हो गया सात बटे बीस तिया साठ, सात बटे साठ आ गया। तो यानी कि v की वैल्यू कितनी आ गई, v की वैल्यू आ गई v बराबर आ गया साठ बटे सात, और किसमें आ गई, सेंटीमीटर में आ जाएगी। तो आप चाहें तो इसे डेसिमल में निकाल सकते हैं। तो हमें v का मान तो पता चल गया कि क्या होगा, तो स्थिति पता चल गई। दूसरी बात प्रकृति क्या होगी, प्रकृति निकालने के लिए प्रकृति का अर्थ है कि आभासी होगा या वास्तविक होगा, क्योंकि दर्पण क्या है <clears throat> क्योंकि दर्पण क्या है, उत्तल दर्पण है, और हम v का मान देख रहे हैं धनात्मक है, इसलिए प्रतिबिंब पीछे की ओर बनेगा, दर्पण के पीछे बनेगा, दर्पण के पीछे बनेगा यानी कि क्या होगा, आभासी होगा, आभासी प्रतिबिंब होगा। अब तीसरा पूछा था साइज, हम साइज जानते हैं क्योंकि m बराबर होता है माइनस v अपॉन u और ये बराबर होता है h डैश बटे h के, तो इस फार्मूले को यूज करेंगे तो h डैश बराबर क्या हो जाएगा, h गुणा माइनस का निशान है माइनस v अपॉन u, इसमें वैल्यू रख देते हैं h डैश की मान निकालने के लिए, तो क्या आएगा, h का मान कितना दिया है हमारे को पांच सेंटीमीटर, तो ये क्या पांच गुणा v का मान माइनस में यूज करेंगे तो v हमारा कितना निकल के आया साठ बटे सत्तर, तो ये माइनस आगे लगा दिया, यहाँ पे लिख लिया साठ बटे सात, सॉरी साठ बटे सात है, गुणा u का मान कितना है, u का मान है माइनस बीस, तो लिखेंगे माइनस बीस, तो देखिए इस माइनस से ये माइनस कट गया, तो बीस से काटेंगे बीस दिया साठ, तो क्या गया पांच दिया पंद्रह बटे सात, तो h डैश का मान कितना आ गया पंद्रह बटे सात, आप डिवाइड देंगे सात दूनी चौदह, सात एकम सात, सात चौको अट्ठाईस, इतने सेंटीमीटर के लगभग बराबर आ जाएगा। जो जो प्रतिबिंब होगा वो वस्तु के आकार के आधे से भी क्या होगा, छोटा होगा। तो इस प्रकार से हम इसे कर सकते हैं। अगला प्रश्न करें। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 15। इसके अनुसार 7 सेंटीमीटर साइज का कोई बिंब 18 सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी अवतल दर्पण के सामने 27 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है। दर्पण से कितनी दूरी पर किसी पर्दे को रखें कि उस पर वस्तु का स्पष्ट फोकसित प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सके। प्रतिबिंब का साइज तथा प्रकृति बताइए। यानी कि हमें यहाँ पर v की वैल्यू निकालनी है, उसी के संदर्भ में सारी बातें बतानी है। हमें क्या क्या दे दिया, 7 सेंटीमीटर साइज का कोई बिंब 18 सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल दर्पण। पहला क्या है, ये क्वेश्चन नंबर हमारा 15 है, ये है अवतल दर्पण। हमें दे दिया h का मान दे दिया 7 सेंटीमीटर, f बराबर दे दिया 15 सेंटीमीटर, दो चीजें हमें दे दी, सॉरी 18 सेंटीमीटर है।
अट्ठारह सेंटीमीटर है। अट्ठारह सेंटीमीटर फोकस दूरी अवतल दर्पण के सामने सत्ताईस सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाता है, यानी कि यू की वैल्यू कितनी दे दी? सत्ताईस सेंटीमीटर। तो सारी चीजें हमें ज्ञात करनी है, तो सीधे दर्पण सूत्र लगाते हैं। दर्पण सूत्र, अब अवतल दर्पण है, देखिए अवतल दर्पण है तो फोकस दूरी माइनस में होगी, आपको ये ध्यान रखना है। और यू का मान तो हमने कहा था हमेशा माइनस में होता है। ये चीजें देखो आपको पता होनी चाहिए। जैसे यहाँ पर हम कह सकते हैं कि चौथे प्रश्न में उत्तल दर्पण था तो जो प्रतिबिंब था वो छोटा बनेगा, यहाँ पर हमने देख लिया दाहिनी तरफ बनेगा, और यदि कोई पूछे सीधा उल्टा तो उत्तल दर्पण से जितने प्रतिबिंब बनते हैं वो सारे के सारे सीधे बनते हैं। तो इन बातों को आपको पता होना चाहिए। तो वही बात यहाँ पर है, अवतल दर्पण है तो फोकस दूरी माइनस में होगी, यू का मान तो हमेशा माइनस में होता है, तो v का मान निकाल लें, one upon v plus one upon u बराबर होता है वन अपॉन एफ के। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं v का मान निकालना है वन अपॉन we बराबर one upon f minus one upon u. Values रख दें, वन अपॉन we बराबर वन अपॉन एफ की वैल्यू कितनी है माइनस अट्ठारह minus one upon u, u का मान माइनस सत्ताईस, तो कितना आ जाएगा फिफ्टी फोर ले लेते हैं या इसको थोड़ा सॉल्व कर दे तो ये माइनस एक बटा अट्ठारह और प्लस एक बटा सत्ताईस, दोनों का एलसीएम सत्ताईस दूनी चौवन, अट्ठारह तीन चौवन, ये ले लिया अट्ठारह तीन चौवन माइनस तीन, सत्ताईस दूनी चौवन प्लस दो वन अपॉन वी, तो कितना आ जाएगा one upon v is equal to minus एक बटे चौवन। तो इसका अर्थ है v बराबर आ गया माइनस चौवन, माइनस का निशान शो कर रहा है, दर्पण के इधर ही की तरफ बनेगा प्रतिबिंब, और यदि इधर की तरफ बनेगा तो अवतल दर्पण है, तो यानी कि कैसा बनेगा, प्रतिबिंब वास्तविक होगा, प्रतिबिंब वास्तविक होगा। ये बात हमें पता चल गई। अब प्रतिबिंब का आकार क्या होगा, हम सीधे सूत्र लगाएंगे, m is equal to, इसने क्या पूछा है, हमें साइज पूछा है ना, साइज पूछा है, तो m बराबर क्या होता है, h डैश अपॉन h बराबर माइनस v अपॉन u के। तो इस फार्मूले को यूज करेंगे, हमें h डैश का मान निकालना है, तो h डैश बराबर h गुणा माइनस v अपॉन u। तो h डैश बराबर कितना हो जाएगा, h की वैल्यू कितनी है सात सेंटीमीटर, सात गुणा v का मान माइनस में हमें यूज करना है तो माइनस और माइनस चौवन, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा ये प्लस चौवन बटे u, u का मान कितना दिया है, u का मान है माइनस सत्ताईस, तो लिखेंगे माइनस सत्ताईस, u का मान है सत्ताईस। तो देखिए सत्ताईस से काटेंगे, सत्ताईस दूनी चौवन, माइनस के निशान से सात दूनी चौदह, यानी कि माइनस चौदह। और एच डैश का मान यदि माइनस में आ रहा है यानी कि प्रतिबिंब क्या बनेगा, उल्टा बनेगा, उल्टा बनेगा, और वस्तु के आकार कितना था? सात सेंटीमीटर, प्रतिबिंब का चौदह, तो वस्तु से दुगना बनेगा, वस्तु से दुगने आकार का। इस प्रकार से हम इस क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं। आप नोट कीजिए, फिर हम आगे कंटिन्यू करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार से है, यह है क्वेश्चन नंबर 16। इसके अनुसार उस लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए जिसकी क्षमता माइनस टू पॉइंट जीरो डी यानी कि डायोप्टर है। यह किस प्रकार का लेंस है? तो लेंस की क्षमता हमें दे दी, क्वेश्चन नंबर हमारे पास दिया है ये फिर 16। लेंस की क्षमता पावर हमें दे दी minus two point zero D dioptre. तो लेंस की हमें क्या क्या चीजें ज्ञात करनी है? लेंस की फोकस दूरी और किस प्रकार का लेंस है, तो एक तरफ ज्ञात करनी है, और लेंस किस प्रकार का ये भी। तो हमने आपको बताया था यदि क्षमता माइनस में हो तो ये कैसा लेंस होगा। यहां देखते सारा आपको समझ जाना चाहिए, ये है अपसारी लेंस। अपसारी लेंस मतलब अवतल लेंस है। और यदि ये धनात्मक होती, प्लस में होती, तो उत्तल लेंस होता, अभिसारी लेंस होता। और फोकस दूरी हम जानते हैं, चूंकि P is equal to क्या होता है, वन अपॉन एफ के, तो यहां से F is equal to क्या हो जाएगा, वन अपॉन पी के, तो वन अपॉन कितना माना गया, माइनस टू पॉइंट जीरो, तो भाग दे देंगे F बराबर, तो फोकस दूरी कितनी निकल जाएगी, हमारी फोकस दूरी हो जाएगी, यदि इसको सेंटीमीटर में निकाल दें या ऐसी रख ले दो पंजे दस, तो सीधे आ जाएगा जीरो दशमलव पांच मीटर आ जाएगा माइनस में, यानी कि इसको सेंटीमीटर में निकालें तो जीरो दशमलव पांच गुणा सौ सेंटीमीटर, सेंटीमीटर में आ गया, तो सौ की इसमें गुणा कर देंगे तो क्या आ जाएगा, ये सीधे आ जाएगा पचास सेंटीमीटर। तो फोकस दूरी क्या आ गई, पचास सेंटीमीटर किसमें, माइनस में है। माइनस में क्यों है, क्योंकि ये अवतल लेंस है, अवतल लेंस की फोकस दूरी माइनस में होती है। तो ये निकाल लिया हम। अगला प्रश्न देखें, क्वेश्चन नंबर 17 है, कोई डॉक्टर एक दशमलव पांच डायोप्टर क्षमता का संशोधक लेंस निर्धारित करता है। मतलब जब नेत्र दोष आता है तो उसके लिए हम आ, नेत्र चिकित्सक के पास जाते हैं, आई वाले डॉक्टर के पास जाते हैं, और वो हमारे पास क्या लगाता है, एक चश्मा लगा देता है, तो वो संशोधक लेंस कहलाता है, जो चश्मे का लेंस होता है। लेंस की फोकस दूरी याद कीजिए, क्या लेंस अभिसारी है अथवा अपसारी। तो देखिए क्षमता कितनी दे दी, एक दशमलव पांच डी, तो ये सेवनटीन क्वेश्चन है। लेंस की पावर बराबर दे दी प्लस एक दशमलव पांच डी यानी कि डायोप्टर है। तो यदि प्लस है, चूंकि P का मान धनात्मक है, धनात्मक है, अतः लेंस, अतः लेंस क्या है, हमने अभी बताया था, ये होगा अभिसारी लेंस। अभिसारी लेंस, अभिसारी लेंस कौन सा होता है, उत्तल लेंस।
क्या है? अभिसारी लेंस है, ये हमें पता चल गया। फोकस दूरी क्या हो जाएगी? P F is equal to one upon P, यानी कि एक बटे एक दशमलव पांच। और आप इसको डिवाइड करके मान निकाल सकते हो, क्योंकि ये किसमें आएगा? मीटर में आएगा। आप इसे चाहें तो एफ बराबर एक बटे एक दशमलव पांच गुणा सौ सेंटीमीटर में निकाल दे, दशमलव हटाए जीरो बढ़ा दिया तो पंद्रह से भाग दे दिए, पंद्रह छिका नब्बे, फिर हमारा आ गया दस, यानी फिर से आ गया पंद्रह छिका नब्बे, तो फिर दस, यानी कि sixty six point six six centimetre के बराबर आ जाएगी। तो फोकस दूरी का मान हमारा इतना आ जाएगा, फोकस दूरी छियासठ दशमलव छह छह सेंटीमीटर के बराबर होगी। तो प्यारे बच्चों, यहाँ एक्सरसाइज हमारी क्वेश्चन नंबर 17 के साथ ये पूरी एक्सरसाइज पूर्ण होती है, ये चैप्टर पूर्ण होता है। तो मुझे लगता है आपको अच्छे से समझ में आया होगा, कहीं पर कोई परेशानी नहीं होगी। यदि वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज इसे लाइक जरूर कीजिए, आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और सबसे इंपॉर्टेंट बात बच्चों शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि हिंदी मीडियम में मटेरियल बहुत कम है यूट्यूब पे, तो सही स्टूडेंट तक ये यदि पहुंच पहुंच जाए तो निश्चित रूप से इस वीडियो को बनाने की जो मेरी सार्थकता है, मेरा प्रयास जो है वो सफल हो जाएगा। तो बनाना हमारे हाथ में, बाकी फैलाना आपके हाथ में है कि आप कितना इसको पसंद करते हैं, कितने अपने दोस्तों तक अप्रोच करते हैं। क्योंकि आप किसी दूसरे तक यदि वीडियो समय से पहुंचा रहे हैं तो ये भी एक बहुत बड़ी हेल्प हुई। जैसे मैं एक हेल्प कर रहा हूं, वीडियो बना करके कोशिश कर रहा हूं आप लोगों की हेल्प करने की, आप भी किसी दूसरे की हेल्प कर सकते हैं यदि इसे आप क्या करें, शेयर करें। तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।